अध्याय दो, दिग्गज बनने पर दैनिक दर्शन। Audio book by millionaire minds. अपनी ज्वाला को बुझने ना दें। अभी तक के निराशाजनक दलदल में अपूर्ण चिंगारी द्वारा चिंगारी को अभी नहीं और बिल्कुल नहीं। अपने अंदर के नायक के जीवन का अकेलापन के आशाभंग में नाश ना होने दें। जिस जीवन के आप योग्य हैं, पर वहाँ तक कभी पहुँच नहीं पाए, जिस जीवन की आप कामना करते हैं, उसे जीता जा सकता है। वह अस्तित्व में है, वास्तविक है, संभव है, वह आप ही का है। आयन रैंड। वह बेहतरीन किस्म का वक्ता था, एक वास्तविक निपुण वक्ता। कल्पित अवधि के अंत के पास अपने आठवें दशक में वह विश्व भर में प्रेरणा के महागुरु, नेतृत्व के दिग्गज और एक निष्ठावान राजनीतिक की तरह पूजनीय हो गए, जिन्हें हर दिन लोगों की मदद से उपहार का एहसास होता था। अस्थिरता, अनिश्चितता और असुरक्षा से भरी संस्कृति में निपुण वक्ता के कार्यक्रम ने स्टेडियम भरकर मनुष्यों को, जो न केवल रचनात्मकता, उत्पादकता और खुशहाली भरा जीवन जीना चाहते थे, बल्कि तीव्र भावपूर्णता भी चाहते थे, जो मानवता को ऊपर उठाए, ताकि अंत में वे आश्वस्त होंगे कि उन्होंने आगामी पीढ़ियों के लिए एक आश्चर्यजनक धरोहर छोड़ी थी और आने वाली पीढ़ियों पर छाप छोड़ी। इस आदमी का काम असाधारण था। इसने हमारी अंतर्दृष्टि का, हमारे चरित्र के अंदर के योद्धा को सशक्त बनाकर उस भावपूर्ण कवि का सम्मान किया था जो हमारे दिल में बसा है। उसके संदेशों ने सामान्य व्यक्ति को बताया कि व्यापार के क्षेत्र में सबसे ऊँचे स्तर पर कैसे सफल होना है, तथापि समृद्ध जीवन के जादू को जीना है। अतः हम विस्मय की चौखट पर बार बार लौटकर आ जाते हैं, जिसे हम निष्ठुर और शीतल दुनिया समझते थे, उसने हमारी स्वाभाविक बुद्धिमानी को भोग विलास की जटिलता, अल्पज्ञता और तकनीकी गड़बड़ी में रखा है। वैसे तो निपुण वक्ता लंबे थे, मगर उनकी बढ़ती उम्र ने उन्हें थोड़ा सा झुका दिया था। जब वह मंच पर चले, वह हर कदम सावधानी से मगर मनोहर तरीके से रख रहे थे। एक बहुत ही सही ढंग से मिला कोयले जैसे ग्रे रंग का सूट, जिसमें हल्की सफ़ेद पिन जैसी धारियाँ उसे लालित्यपूर्ण सुचारिता दे रही थी और हल्के नीले कांच का चश्मा सही मात्रा में ठंडक दे रहा था।
अपनी प्रतिभाओं के साथ छोटे छोटे दाव खेलने के लिए जीवन बहुत छोटा है। निपुण वक्ता हज़ारों से भरे कमरे को संबोधित करके बोले, आप अवसर के साथ ज़िम्मेदारी के लिए पैदा हुए हैं। आपका निर्माण प्रवीण उत्कृष्टता के स्तर पर कार्य के लिए हुआ है और असामान्य रूप से महत्वपूर्ण जिम्मेदारियों को महसूस करने के लिए डिज़ाइन किया गया है, जो इस नन्हे से ग्रह में सांसारिक अच्छाइयों की शक्ति बन सके। यह सब आपके अंदर है कि आप फिर से एक ऐसी सभ्यता जो पूरी तरह से असभ्य हो चुकी है, में अपना मौलिक महानता पर प्रभुत्व प्राप्त करें। एक सार्वभौमिक विश्व में अपनी कुलीनता को पुनः स्थापित करने के लिए, जहाँ अधिकांश लोग जूते खरीदते हैं, महँगी चीज़ें प्राप्त करते हैं, पर स्वयं को अच्छा बनाने के लिए निवेश नहीं करते। आपका निजी नायकत्व कुछ नहीं चाहता, बस आप डिजिटल उपकरणों से आकर्षित होने वाले साइबर ज़ॉम्बी ना बने और प्रवीणता के लिए अपने जीवन का पुनर्गठन करें और भद्रता का उदाहरण पेश करें। अपने आत्म आत्म केंद्र को त्याग दें, जो अच्छे व्यक्तियों को सीमित कर देता है। विश्व के अच्छे पुरुष और महिलाएँ दाता थे, लेने वाले नहीं। इस सामान्य भ्रम को त्याग दें कि जो सबसे अधिक जमा करते हैं, वे ही विजयी होते हैं। इसके स्थान पर ऐसे काम करें जो ना, जो निजी जीवन को नीति में भी संभाल बनाए, अलौकिक सौंदर्य से भरपूर बनाए, अद्भुत और दृढ़ निश्चयी, सख्त और हठी बनाए। जब बात आपके अंतर्हित शांति की रक्षा करने की उठे, मेरे मित्रों, इस प्रकार से आप देवदूतों के साथ पनपे और देवताओं के साथ चलें। निपुण वक्ता ने विराम लिया। उसने बहुत सारी हवा निगली, पहाड़ जितनी बड़ी। उसकी साँसें बोझिल हो रही थी और अंदर लेते समय वे सरसराहट की आवाज़ कर रही थी। उसने अपने सजीले काले जूतों की ओर देखा, जिन्हें सेना की श्रेणी तक चमकाया गया था। अगले पंक्ति में बैठे हुए लोगों ने देखा कि एक लौता आँसू समय को थपेड़े खाए, मगर कभी सुंदर, मोहक रहे चेहरे से टपक पड़ा था। उनकी नज़रें नीचे झुकी रही, उनकी शांति गरज रही थी। निपुण वक्ता अस्थिर प्रतीत हो रहे थे। अनेकों दबावपूर्ण क्षणों के बाद दर्शकों में से कुछ की अपनी सीटों पर बेचैन किया था। निपुण वक्ता ने माइक्रोफोन नीचे रख दिया, जिसे वे अपने बाएँ हाथ में लिए हुए थे। अपना रिक्त हाथ वह अपने पैंट की जेब तक ले गए और एक चमकदार कुरकुरा लिनेन का रुमाल निकाला। उन्होंने अपने गालों को पोंछा।
हर एक के जीवन में मृत्यु का संदेश आता है। आप में से हर कोई अपनी आत्मा में उत्कृष्टता की वृत्ति रखता है। किसी को भी औसत में जमे रहने की आवश्यकता नहीं है और ना ही बड़े पैमाने पर मध्यस्थता का शिकार होने के साथ व्यवसायों के लिए विकेंद्रीकरण की जो प्रचलित है। सीमा का बंधन मात्र एक मानसिकता है जिसे अनेकों अच्छे व्यक्ति व्यवहार में लाते हैं, जब तक कि उन्हें विश्वास नहीं होता कि यह वास्तविकता है। यह देखकर मेरा हृदय टूट जाता है कि इतने सारे संभवतः समर्थ मानव क्यों उद्यमी तरीके से और व्यक्तिगत रूप से असामान्य नहीं हो सकते कि कहानी में अटके हुए हैं। आपको याद रखना होगा कि आपके बहाने बाजीगर हैं, आपके भय झूठे हैं और शंकाएँ चोर हैं। अनेकों ने सिर हिलाया, कुछ ने तालियाँ बजाई, फिर बहुतों ने वाह वाह की। मैं आपको समझता हूँ, अवश्य समझता हूँ, निपुण वक्ता ने जारी रखा। मैं जानता हूँ आपके जीवन में कुछ मुश्किल घड़ियाँ थीं, सबके आती हैं। मुझे समझ आता है कि आप ऐसा अनुभव कर रहे हैं कि वस्तुएँ उस प्रकार से नहीं हुई जैसा आप सब आग से भरे हुए, सपनों और आश्चर्यों से लदे हुए छोटे बालक थे तो सोचते थे कि ऐसा होगा। आप हर दिन कार्यक्रम नहीं बनाते थे, क्या बनाया? यह काम आपकी आत्मा को परेशान कर गया। तनावपूर्ण चिंताएँ और अंतहीन जिम्मेदारियों से निपटते हुए आपकी मौलिकता का दम घुट गया और और शक्ति चुरा ले गया। व्यर्थ की दौड़ों के पीछे भागकर और उनकी तात्कालिक पूर्ति के लिए अक्सर किसी प्रौद्योगिकी द्वारा संचलित हुए जो हमें दास बना लेती हैं, बजाय मुक्त करने के। एक ही सप्ताह को हजारों बार जीना और उसे जीवन कहना, मुझे आपको बताने की आवश्यकता है कि हम में से अनेकों तीस वर्ष की उम्र तक मर जाते हैं और अस्सी वर्ष की उम्र में दफन किए जाते हैं। तो मैं आपको अवश्य समझता हूँ। आपने आशा की थी कि कुछ अलग होगा, अधिक दिलचस्प, अधिक उत्तेजनात्मक, अधिक संतोषदायक, विशेष और सम्मोहक। निपुण वक्ता की आवाज़ कांपी जब उसने अपने अंतिम शब्द कहे थे। उसने तत्काल सांस लेने के लिए संघर्ष किया। चिंता की भंगिमा ने उसकी बाहों को मरोड़कर चेहरे पर सिलवटें डाल दी थी। वह क्रीम रंग की कुर्सी पर बैठ गया जो स्टेज के लिए किनारे पर ध्यान से उसके सहायक के द्वारा रखी गई थी।
और हाँ, मुझे ज्ञात है कि इस कमरे में अनेकों ऐसे भी हैं जो अपने पसंद का जीवन जी रहे हैं। आप विश्व के एक महान सफलता हैं, पूरी तरीके से अपने खेल में रमे हैं और अपने परिवार और समाज को एक नई रोशनी से समृद्ध करते हैं जो अन्य सांसारिक दुनियादारी को अलग कर देता है। अच्छा काम, शाबाश। और फिर भी आपको भी मौसमों को भुगतना पड़ता है, जहाँ आप सुन्न करने वाले और ख़तरनाक अंधेरे की खाइयों में गुम रहे हैं। आप भी तो अपनी शानदार रचनात्मक वैभव की गिरावट को जान गए हैं। साथ ही आपकी उत्पादन श्रेष्ठता, जिसने सुविधा, भय और संज्ञाहीनता के छोटे से दायरे में आकर अपनी महारत और बहादुरी का धोखा दिया। आप भी हताश जीवन को उजाड़ सर्दियों में जाकर निराश हो गए हैं। आप भी तो अपने बचपन के असंख्य सपनों से वंचित कर दिए गए हैं। आपको भी तो उन लोगों से धोखा मिला है जिन पर आपने विश्वास किया था। आपने भी अपने जीवन आदर्श नष्ट कर दिए हैं। आप भी अपने निर्दोष हृदय को निर्दा, निराश कर चुके हैं और आपका जीवन भी छीन लिया गया है। विदेशी आक्रमणियों की घुसपैठ के बाद एक तबाह देश की तरह। भयावह सम्मेलन हॉल गंभीर रूप से शांत था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप जीवन पथ पर इस समय कहाँ हैं। कृपया विगत का कोई आधा चला हुआ रास्ता आपको विस्मयकारी भविष्य को ना रोक पाए। आप आज स्वयं को जितना समर्थ मानते हैं, उससे कहीं अधिक बलवान है। शानदार सफलताएँ, प्रत्यक्ष आशीर्वाद आपके मार्ग में आने वाले हैं और आप ठीक वही हैं जहाँ आपको असामान्य उत्पादक, अत्यंत विलक्षण तथा असाधारण प्रभावशाली जीवन जो आपने कठोर परीक्षण के माध्यम से अर्जित किया है, जीने के लिए होना चाहिए ताकि विकास हो सके। इस क्षण कुछ भी गलत नहीं है, फिर भले ही लग रहा हो कि सभी कुछ तितर बितर हो रहा है। यदि आपको लगता है कि आपको जीवन इस समय अव्यवस्थित हो गया है तो वह सिर्फ इसलिए क्योंकि आपका भय आपको विश्वास से ज़्यादा सबल हो गए हैं, जिसका आपने अनुभव किया है। हर विषैला व्यक्ति जो आपके संपर्क में आया है और सभी परीक्षण जो आपने भोगे हैं, वे सभी आपको सुघड़ता से गढ़ने में जिसका आपने अनुभव किया है, योग्य तैयारियाँ थी और आपको वह बना गई जो आप आज हैं।
आपको इन अभ्यास की प्रतिभा और शक्तियों को सक्रिय करने के लिए ज़रूरत थी, जो अब आप में जागृत हो रही हैं। कुछ भी अकस्मात नहीं हुआ, शून्य व्यर्थ गया। आप निश्चयपूर्वक उस स्थान पर हैं जहाँ आपको होना चाहिए, ताकि आप अपनी इच्छा का सर्वोच्च जीवन जी सकें। एक जीवन जो आपको विश्व परिवर्तन के साथ साम्राज्य निर्माता बना सके और शायद इतिहास रचयिता भी। यह सब सुनने में सरल लगता है, मगर वास्तविकता में अधिक कठिन है। बेसबॉल की लाल टोपी पहने पांचवी पंक्ति में बैठा, पांचवी पंक्ति में बैठा एक आदमी चिल्लाया। वह ग्रे टी शर्ट और फटी हुई जीन्स पहने था, जिसे आप अपने स्थानीय दुकानदार से या शॉपिंग मॉल से खरीद सकते हैं। वैसे तो यह चिल्लाहट अपमानजनक लग सकती थी, मगर भाग लेने वाले की आवाज़ और शरीर के संकेतों की बलि को निपुण वक्ता के लिए वास्तव में प्रशंसा से अधिक श्रद्धा दिखाई दी थी। मैं आपके साथ सहमत हूँ, आप अद्भुत हैं, निपुण वक्ता ने प्रतिक्रिया दिखाई। उसका अभिजात्य सभी सहभागियों को प्रभावित कर रहा था और उसकी वाणी पहले से कुछ अधिक सशक्त थी। जैसे ही वह अपनी कुर्सी से उठा, विचारों का कोई मूल्य नहीं है जब तक कि वे कार्यरत नहीं होते। छोटे से छोटा कार्यान्वयन भी बड़ी से बड़ी इच्छा से हमेशा महान होता है और ज़बरदस्त मनुष्य बनकर किंवदंतियों का जीवन जीना अगर सरल होता तो हर कोई वह कर रहा होता। समझे मेरी बात का तात्पर्य? निश्चय ही मेरे दोस्त, लाल टोपी वाले ने अपने निचले होंठ को उंगली से रगड़ते हुए कहा।